अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। Welcome back to my YouTube channel. मेरा जो इंस्टाग्राम का डीएम है वो इतना ज़्यादा फुल हो गया आप लोगों के मैसेजेस से कि ऑर्डिनरी के प्रोडक्ट्स जो हैं उनका रिव्यू शेयर कर दें। मैंने जो है आज से दो दिन पहले आप लोगों के साथ अपनी नाइट टाइम की ऐसे मैंने स्टोरी शेयर की थी इंस्टाग्राम पे कि मैं जो है ये वाले प्रोडक्ट्स यूज़ कर रही हूँ ऑर्डिनरी के, और उसी वक्त इतने ज़्यादा जो हैं क्वेश्चंस आ गए कि इनका आप रिज़ल्ट बता दें कि रिज़ल्ट कैसा है, लेना चाहिए या नहीं, सारा जो है रिव्यू शेयर कर दें। तो गाइज़ अगर आप में से कुछ लोग इंस्टाग्राम पे मेरे उस पर नहीं हैं तो जल्दी से जाएं और मुझे वहाँ पे जाके फ़ॉलो कर लें, क्योंकि मैं वहाँ पे आप लोगों के साथ कुछ ना कुछ शेयर करती रहती हूँ जो कि मैं यूट्यूब के ऊपर शेयर नहीं कर सकती, ठीक है। तो आप लोगों ने वहाँ पे जाके मुझे फ़ॉलो कर लेना है और कुछ भी पूछना चाहते हैं तो मुझे मैसेज भी कर सकते हैं, मैं आप लोगों को रिप्लाई भी कर दूँगी। अच्छा, अब आ जाती है ऑर्डिनरी की बात। तो मैंने इसको रिसेंटली परचेज़ किया है, वो भी बहुत ज़्यादा डिमांड थी कि ऑर्डिनरी के प्रोडक्ट्स जो हैं उनको वो कर दें। मैंने सिर्फ़ और सिर्फ रिव्यू पर्पज़ के लिए ही इनको ख़रीदा है, अदरवाइज़ मेरा कोई भी फ्यूचर में इरादा नहीं था कि मैं ऑर्डिनरी के प्रोडक्ट्स लूँगी। तो मैंने यहाँ पे कुछ प्रोडक्ट्स ख़रीदे हैं जो कि बहुत ज़्यादा फेमस है, जिनकी बहुत ज़्यादा हाइप है। अभी सिर्फ टू वीक्स हुए हैं यूज़ करते हुए, तो कुछ प्रोडक्ट्स जो है मैंने वो बीच में छोड़ भी नहीं है यूज़ करना, क्योंकि मैं दूसरे जो प्रोडक्ट्स हैं ना वन बाय वन सबको टेस्ट करना चाहती हूँ कि उनके बेसिकली रिज़ल्ट्स क्या हैं। अच्छा, तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि मेरे पास प्रोडक्ट्स कौन कौन से हैं, ठीक है। सबसे पहले है ऑर्डिनरी का, ये है glycolic acid seven percent toning solution, ठीक है, ये है हमारे पास। और अंदर से मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ, बहुत ही एलिगेंट सी पैकेजिंग है ऑर्डिनरी वालों के प्रोडक्ट्स में। मुझे जो है पैकिंग बहुत पसंद आई है इनकी। और ये देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, सब हमारे मेंशन किया हुआ है किस तरह से हमने इसको अप्लाई करना है। अभी तक आप लोग अंदाज़ा कर लें, मैंने सिर्फ इसको इतना सा यूज़ किया है और फिर इसका जो है रिज़ल्ट मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि मुझे ये कैसा लगा है। अच्छा, नेक्स्ट है वो है हमारे पास, ये है रोज़ सीड ऑयल, ठीक है, इसको भी मैं अंदर से आप लोगों को दिखा देती हूँ। उसके बाद हमारे पास है A H A B H A peeling solution, इसको भी देख लें, इसको मैंने अब तक दो तीन दफ़ा यूज़ किया है, ठीक है। वैसे जो है ये वीक में एक दफ़ा यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास वो है रेटिनॉइल वन परसेंट, और अंदर से मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। इसको जो है मैंने फ्रिज में रखा हुआ था, ये मैं अभी जो है वीडियो बनाने के लिए उठा के आई हूँ।
नेक्स्ट है हमारे पास, वो है नाइसाइनामाइड और ये है टेन परसेंट विद जिंक। तो आप लोग जानते ही होंगे जिंक जो है वो हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है, ठीक है। इसके जो है कुछ इस तरह की पैकेजिंग है, ये वाइट कलर की बोतल में है। अच्छा, अब ऑर्डिनरी के बारे में मैं आप लोगों को ब्रीफली बता देती हूँ, वो लोग जिनको ऑर्डिनरी के प्रोडक्ट्स के बारे में बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं है। ऑर्डिनरी जो है वो वो ब्रांड है जो हमें जिनके इंग्रेडिएंट्स के नाम जो होते हैं वही उनके प्रोडक्ट्स के नाम है, ठीक है। जिस तरह अक्सर हम लोग कहते हैं कि हमारा ये जो है फेस वॉश है या ये जो हमारा क्लिनज़र है इसके अंदर हाइलुरोनिक एसिड ऐड किया हुआ है, तो यहाँ पे जो ऑर्डिनरी है उन्होंने वही इंग्रेडिएंट्स को ही अपने प्रोडक्ट्स का नाम दिया हुआ है। जिस तरह इनका हाइलुरोनिक एसिड हो गया, जिस तरह ये नाइनसाइनामाइड हो गया, इसी तरह ये जो दूसरे प्रोडक्ट्स मैंने आप लोगों को दिखाए हैं तो उन्होंने उसी को ही हमारी स्किन के लिए बना दिया है कि कौन सी चीज़ आपकी स्किन के लिए बेहतर है। ऑर्डिनरी के प्रोडक्ट्स जब भी आप लोगों ने ख़रीदने हैं उसके ऊपर थोड़ी सी रिसर्च आप लोगों ने लाजमी कर लेनी है, ठीक है, क्योंकि हर जो उनका प्रोडक्ट है वो हर स्किन टाइप के लिए नहीं है। अगर आप लोग मींस के स्टार्ट में फ़र्स्ट टाइम यूज़ कर रहे हैं देन आप लोगों ने ये जो रेटिनॉइल है इसको आप लोगों ने बिल्कुल थोड़ी परसेंटेज से स्टार्ट करना है। मैंने जो इसको ख़रीदा है मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ, ठीक है। ये है वन परसेंट में और ये अभी तक मेरी स्किन को सूट कर रहा है। उसके अलावा इसका ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो परसेंट में भी आता है और उससे ज़्यादा अप भी है। जैसे जैसे आप लोगों को आदत पड़ती जाएगी तो हम लोग इसको आहिस्ता आहिस्ता से बढ़ाते जाएंगे। स्टार्टिंग में ही अगर हम लोग ज़्यादा परसेंट वाला ले लेंगे तो वो हमारी स्किन को हार्मफुल साबित होगा, स्किन को थोड़ा ख़राब भी कर सकता है, क्योंकि वही बात कि हर स्किन टेक्सचर जो है, हर स्किन टोन जो है वो दूसरी से डिफरेंट होती है। हर किसी का जो है स्किन जो टेक्सचर होता है, किसी का ऑयली होता है, किसी का कॉम्बिनेशन होता है, किसी का ड्राई होता है, उस हिसाब से आप लोगों ने लेना है, ठीक है। रेटिनॉइल जो है बेसिकली वो ये काम करता है कि हमारे रिंकल्स वगैरह जो है, फाइन लाइंस जो है उनको रिड्यूस करने में हेल्प देता है, और लेकिन ये हमारी स्किन को जो है ड्राई की तरफ लेके जाता है। तो अगर आप लोगों की स्किन ऑयली है तो आहिस्ता आहिस्ता आप लोगों को फील होगा कि ड्राई होना शुरू हो गया है। उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप लोगों ने अपनी स्किन को अच्छी तरह से हाइड्रेट करना है। तो अगर आप लोग रेटिनॉइल ख़रीदते हैं उससे जो है स्किन ड्राई होना शुरू हो जाएगी, उसके लिए फिर बहुत ज़रूरी है कि आप लोगों ने ये नाइसिनामाइड लेना है, क्योंकि ये हमारी स्किन को अच्छी तरह से हाइड्रेट करेगा, ठीक है। इनकी जो है टाइमिंग है, किस टाइम में क्या, जिस तरह रेटिनॉइल है वो डे टाइम में हम यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि डायरेक्ट जो है सनलाइट में हम उसको यूज़ नहीं करेंगे, उसको हम नाइट टाइम में यूज़ करेंगे। इसी तरह हम लोग इसको जो है डे टाइम में यूज़ कर सकते हैं और हाइलुरोनिक एसिड जो है उसको भी डे टाइम में यूज़ कर सकते हैं, वो हमारी स्किन को जो है अगर फिर हम लोग इनको यूज़ नहीं करते तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप लोगों ने साथ सन ब्लॉक या जिसमें भी एसपीएफ है वो आप लोगों ने प्रोडक्ट्स लाजमी यूज़ करने हैं। ओके, नेक्स्ट जो है मेरे पास वो है A H A and B H A ठीक है। ये है बेसिकली पीलिंग सोल्यूशन जो हमारी स्किन को पील कर देता है, हमारी जो न्यू सेल्स हैं उनको जनरेट करने में हेल्प करता है, हमारी जो डेड सेल्स हैं उसको बिल्कुल ख़त्म कर देता है। ये एक्सफोलिएटर है, केमिकल एक्सफोलिएट इसको कहते हैं हम लोग। एक तो होता है फिजिकल एक्सफोलिएटर, जिस तरह हम लोग स्क्रबिंग करते हैं, एक्सफोलिएटिंग करते हैं अपनी स्किन को, डेड स्किन को रिमूव करने के लिए, उसी तरह ये केमिकल एक्सफोलिएटर है। ये डीपली अंदर जाके हमारी स्किन को जो है एक्सफोलिएट करता है। इसको मैंने दो तीन बार यूज़ किया है एंड आउट क्लास रिजल्ट मिले हैं मुझे। उसी टाइम ही मेरे फेस पे इतनी अच्छी ज़बरदस्ती जो है वो ग्लो आ गई है, ठीक है। नेक्स्ट मैं आप लोगों को इंडिविजुअली इनका सबका जो है रिव्यू दूंगी और यूज़ कर करके भी सारे प्रोडक्ट्स दिखाऊंगी, क्योंकि अभी मैं ख़ुद भी टेस्ट कर रही हूँ। अभी मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि कौन सी चीज़ किस लिए यूज़ होती है, ठीक है। नेक्स्ट वीडियोज़ में मैं आप लोगों के साथ लाजमी शेयर करूँगी। ओके, उसके बाद आ जाता है हमारे पास, ये है हमारे पास ग्लाइकोलिक एसिड। अच्छा, इसको मैंने पता है किस लिए ख़रीदा है, उनके तो आ रहा था कि अभी पीलिंग सोल्यूशन का बता दें। आप लोगों में से बहुत से जो है लोग मुझे मैसेजेस वगैरह कर रहे थे और बता कह रहे थे कि रिव्यू शेयर कर दें। ये मैंने खुद ही लिया है, मेरा टिकटॉक भरा हुआ था, इसकी वीडियोस बार बार आती जा रही थी, जिस तरह के वो कोई दिखाती कि वो अपने आर्म पिट्स पे इसको यूज़ कर रही हैं और वो बिल्कुल ब्लैक और डल और ख़राब हुई हुई आर्म पिट्स हैं जिनको उन्होंने इस पूरी बोतल को यूज़ किया और वो बिल्कुल लश पश हो गए हैं, साफ़ हो गए हैं। तो मैंने सोचा कि इसको एक ट्राई लाजमी देना चाहिए। मैं अभी ये जो है एज आ हमारा डिओड्रेंट भी यूज़ होता है, ठीक है। इसको मैं अपने आर्म पिट्स पे भी यूज़ कर रही हूँ, नेक पे भी यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि मेरी जो नेक लाइन है, ये वाला एरिया जो है ये थोड़ा सा डल है, थोड़ा सा डार्क है, चेन वगैरह पहनने, ज्वेलरी वगैरह पहनने की वजह से अक्सर ऐसा हो जाता है, ठीक है। और उसके अलावा मैं इसको फेस पे भी यूज़ कर रही हूँ, ये मैं डेली बेसिस पे यूज़ कर रही हूँ, ठीक है। इसका मैं अब आप लोगों को रिज़ल्ट शेयर करूँगी कि क्या ये वाकई ही में हमें ब्राइटनिंग इफ़ेक्ट देता है या नहीं। अच्छा, ये जो है हमारे पास नायसिनामाइड, ये हमें ब्राइटनिंग इफ़ेक्ट भी देता है, हाइड्रेट भी करता है। उसके अलावा हमारे स्किन स्किन के ऊपर जितने भी फ्रिकल्स होंगे, झाइयाँ होंगी, दाग धब्बे होंगे, ये उनको ख़त्म कर देता है, ठीक है। इसके प्रॉपर यूज़ से हम इसको अपने जितने भी हमारी स्किन के प्रॉब्लम्स हैं, हाइपर पिगमेंटेशन, डार्क सर्कल्स वगैरह, ये उनको बिल्कुल ही ख़त्म कर देता है। तो इसका भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी क्या ये वाकई में वर्क करता है या नहीं। ओके, लास्ट में हमारे पास ये है हमारे पास ऑर्गेनिक रोज़िप ऑयल, ठीक है। ये हंड्रेड परसेंट है, प्योर है। और इसका जो यूज़ करने का तरीका है वो ये है कि हम इसको नाइट टाइम में यूज़ करेंगे, सोते हुए हम लोग इसको यूज़ करेंगे ताकि ये हमारी स्किन के ऊपर अप्लाई रहे, हमारी स्किन को अच्छी तरह जो है अंदर पेनिट्रेट हो और अंदर से हमारी स्किन को हाइड्रेट रखे। ये हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट कर देता है। तो मैंने अभी तक इसको दो दफ़ा ही ट्राई दिया होगा, वो भी यानी कॉन्टीन्यूसली नहीं, दो दिन मैंने इसको मुसलसल नहीं अप्लाई किया, मैंने इसको बीच में ब्रेक दे के किया, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है मैं साथ दूसरे प्रोडक्ट्स भी अप्लाई कर रही थी, उनका भी मैंने वो एनालाइज करना था कि उनका क्या है रिव्यू। और उसके अलावा ये जो है मुझे फ़ील हुआ है कि इसने हल्के हल्के से जो है मेरी वो वाला एरिया जहाँ पे बहुत ज़्यादा मेरा ऑयल आता है लाइक नोज़, वहाँ पे मुझे पिंपल फ़ील हुआ है। अब मुझे ये नहीं पता कि वो इसकी वजह से हुआ या नहीं, इसको मैंने टोटली स्किप कर दिया है क्योंकि मेरी स्किन ऑलरेडी कॉम्बिनेशन है। विंटर्स में मेरी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है और जो है ऑयली हो जाती है मेरी समर में। गर्मियों में बहुत ज़्यादा मेरे फेस पे ऑयल आ जाता है, नोज़ पे तो अभी भी आता है मेरा, लेकिन ये जो है मुझे फ़ील हुआ है कि इससे जो है मुझे एक या दो पिंपल वगैरह हुए हैं। तो मैं अब टेस्ट करूँगी इसको मज़ीद भी स्किन पे अप्लाई करके देखूँगी, क्योंकि ये जो है प्योर ऑयल है एंड इसको मैंने जेड रोलर एंड गुआशा यूज़ करते हुए इस वाले ऑयल को यूज़ किया था, ये देखिए, ठीक है। तो जो ड्राई स्किन वाले होंगे उनको तो ये परफेक्टली सूट करेगा। मज़ीद मैं इसको टेस्ट करके आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियोस में शेयर कर दूँगी। सो गाइज़, ये तो एक किस्म का था झटपट वाला रिव्यू, मैंने आप लोगों के साथ झटपट वाला रिव्यू शेयर किया है। नेक्स्ट मैं जैसे ही इन प्रोडक्ट को यूज़ करूँगी आप लोगों के साथ लाजमी आप रिव्यू शेयर करूँगी कि ये प्रोडक्ट्स लेने चाहिए या नहीं। अगर आप में से किसी ने भी यूज़ किया हुआ है इनको, इसके बारे में जानते हैं, तो मुझे लाजमी कमेंट बार में बताना है कि आप लोगों की स्किन टाइप क्या है एंड आप लोगों को इसके रिजल्ट्स कैसे मिलते हैं। ठीक है गाइज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।